गांधी जी एवं नेशनल गांधीयन लीडरशिप कैंप में आए हुए शिविरार्थियों को आमंत्रित करती हूँ। मैं सभी को विनती करती हूँ कि वो मंच पर खड़े हो जाएं और सामने उपस्थित सभी लोगों को विनती करती हूँ कि वो भी खड़े हो जाएं।
हाँ, सबसे गुजारिश है कि ये शपथ लेते वक्त अपना हाथ उठा के ये शपथ लेंगे और मैं बोलूँगा उसके बाद वही आपको दोहराना है। पर ये याद रखें कि ये शपथ आप ले रहे हैं वो सिर्फ आज के लिए नहीं है, जीवन भर इसको पालन करना है आपने। तो बोलिए, विश्व अहिंसा दिवस के इस शुभ अवसर पर दुनिया भर के लाखों लोगों के साथ मिलकर हम यह पवित्र पवित्र प्रतिज्ञा करते हैं कि हम बंधुत्व, सद्भाव, प्रेम, अहिंसा और शांति को विश्व में प्रस्थापित करने के लिए सदा कार्य करेंगे और जाति, वंश, देश, धर्म, भाषा और लिंग के बजाय सामान्य मानवता के आधार पर सारी मानव जाति का आदर करेंगे। हम किसी भी परिस्थिति में किसी भी तरीके की हिंसा और असहिष्णुता का न समर्थन करेंगे और न ही उन्हें आश्रय देंगे। हम बिना किसी भय और पूर्वाग्रह के सत्य और न्याय का हमेशा समर्थन करेंगे। हम सभी तरह के हथियारों और हिंसक माध्यमों को पूरी तरह से मिटाने की दिशा में कार्य करेंगे। हम सभी तरह के मतभेदों को संवाद और संवैधानिक मार्गों से सुलझाने का प्रयत्न करेंगे और विश्व शांति की स्थापना के लिए लगातार प्रयत्नशील रहेंगे। शांति चाहिए, हिंसा नहीं। जय हिंद।
सभी बैठ जाएं, अपनी जगहों पर सभी बैठ जाएं। gandhi तीर्थ पर हर वर्ष नेशनल गांधीयन लीडरशिप कैंप होता है, जिसमें हर वर्ष लगभग 20 राज्यों से प्रतिनिधि सम्मिलित होते हैं।
बच्चे सब बैठ जाएं, बच्चे जहां हैं सब बैठ जाएं। आप थक गए ना? हाँ, सुबह 6 बजे से जो निकले हैं तो थकान लगी है, पर एनर्जी ड्रिंक पेट में गया कि नहीं? अरे अभी तो आपने शपथ ली कि हम तो देश के लिए अहिंसा का व्रत ले रहे हैं, आगे चलेंगे। इस छोटे से चीज से घबरा गए। अभी हम सिर्फ एक मुख्य मेहमान को सुनने वाले हैं। वो कौन है पता है? वो टीचर हैं, वो अच्छे टीचर हैं और हम जैसे बच्चों के साथ बहुत मजे में काम करते हैं। कैसे काम करते हैं? मजे से काम करते हैं। आपको भी मजे से काम करना अच्छा लगता है ना? तो उनकी कहानी आप सुनेंगे ना? तो बस आज वो संदेश देने के लिए कहाँ से आए हैं पता है? लद्दाख से। लद्दाख पता है कहाँ है? बहुत दूर, ऊंचा हिमालय से। तो हिमालय से हमारे पास एक छोटी सी गंगा निकल करके आई है सोनम भाई के स्वरूप में। तो उसका प्रसाद हम ग्रहण करेंगे, तो आप सब उन्हें शांति से सुनेंगे और थोड़ी देर के लिए आपस में बात नहीं करेंगे, ठीक है? मैं बुलाऊं सोनम जी को?
आप उनकी इज्जत करेंगे ना? धन्यवाद।
महात्मा गांधी द्वारा प्रस्तुत तत्व जैसे सत्याग्रह, सर्वोदय, ट्रस्टीशिप इसके केंद्र में स्थायी है। तकनीक से बदलाव की दिशा में प्रयास करने वाले देश विदेश के कई विद्वान लोग हैं, जिनमें एक नाम उभर के सामने आता है, वह है सोनम वांगचुक, जिन्होंने अपने आविष्कारिक तकनीकों के आधार पर मानव समुदाय में साथ में रहने की भावना को जोड़ा है। विश्व अहिंसा दिवस के इस अवसर पर संदेश प्रस्तुत करने के लिए मैं श्रीमान सोनम वांगचुक जी को आमंत्रित करती हूँ।
धन्यवाद। जलगांव जिले के प्यारे प्यारे और बहुत ही प्यारे बच्चों, आप सबको मेरा सलाम। और जलगांव की जनता, मंच पर विराजमान महानुभवगण, अतिथिगण, सबको मेरा पहाड़ों से आपको नमन है, सलाम है। जुले, हम लद्दाख में कहते हैं जुले, ठीक है। आज मुझे बहुत ही बहुत ही बहुत ही खुशी हो रही है, सबसे ज़्यादा कि मैं बच्चों के साथ जुड़ने का एक मौका पा रहा हूँ, जलगांव के बच्चों के साथ। और मैं सोचता हूँ कि जब बच्चों के साथ जुड़ते हैं, बच्चों के साथ में एक संदेश बांटते हैं, तो भविष्य के साथ एक संदेश बांटते हैं। जो मैं आज कुछ बातें आपसे बोलूँगा, वो एक तरह से मेरा संदेश होगा 22वीं सदी के लिए। अभी तो हम 21वीं सदी में हैं, मगर ये 22वीं सदी के लिए संदेश, आप हैं संदेशवाहक। आप में से बहुत से बच्चे जब 2100 आएगा तब आप बुजुर्ग होंगे, 90, 95, 100 साल के, तो आप संदेश और आगे बढ़ा पाएंगे। तो बच्चे एक तरह के संदेशवाहक है वर्तमान को भविष्य से जोड़ने का। और मुझे बहुत खुशी हो रही है कि मैं जलगांव के 22वीं सदी के लोगों को एक संदेश आप लोगों के साथ भेज रहा हूं, ठीक है। तो संदेश तक आने से पहले मैं दो बातें कहूं, जलगांव से मेरा रिश्ता कैसा रहा है। आप बहुत भाग्यशाली हैं, जलगांव जैसे एक बहुत ही अच्छे उदाहरण में रहते हैं आप।
काफी बार पहुंचा हूं मैं हाल के वर्षों में, ये शायद मेरा चौथा या पांचवा दर्शन हो आपके जलगांव का, मगर उससे भी बहुत पहले मैं जलगांव को देखता था और जलगांव के बारे में सोचता था। पता नहीं क्यों 20 साल पहले से कोई रिश्ता जैसे कि पहले का हो, तो बहुत पहले, कोई 20 साल पहले जब मैं बंबई से दिल्ली की ओर रेल में जाया करता था तो पता नहीं क्यों ये नाम मुझे आकर्षित करती थी। जलगांव जब आता था स्टेशन और जलगांव जिला, बिना किसी कारण के मुझे बहुत पसंद आता था। शायद नाम में ही कुछ जलगांव है तो इसलिए भी हो, तो इस तरह से मैं जाता था। फिर आगे चलकर 10 वर्ष पहले होगी शायद, मैं जब काम करने लगा गांव में, जल के खेती के बारे में भी सोचने लगा, तो ड्रिप इरिगेशन, ये बूंद बूंद से जो सिंचाई है, उसके बारे में मेरी बहुत रुचि हुई और उस कारण से और बिना किसी विशेष कारण के मैं जैन इरिगेशन कंपनी का नाम सुना करता था यूं ही, और पता चला कि जलगांव में स्थापित है वो। तब जब जलगांव से गुजरता था तो इस संबंध में भी मैं सोचता था, अच्छा जो कंपनी भारत में ये तकनीक ला रही है वो यहाँ स्थापित है, और बड़े ही दिलचस्पी से ताकता हुआ आपके गांव को, आपके जिले को मैं रेल से गुजर जाता था। फिर पिछले 3-4 सालों में मैं लद्दाख में पानी पर ही काम करने लगा। पहले मैं शिक्षा और रोजगार इस लिहाज से, इस वजह से पानी को देखता था, सोचता था, मगर अब जब मैं लद्दाख में जो नए समस्याएं शुरू होने लगे कि जल संकट जो है वहाँ का वो बढ़ने लगा, और लद्दाख में जल के स्रोत बहुत ही अलग हैं। इस तरह से देखें तो आज एक हिमालय के पार के पर्वतों की जल स्थिति और भारत के मैदानों की जल स्थिति के बारे में विचारों की एक तरह से मिश्रण हो रहा है, जहां आप यहां मैदानों में बारिश से जल प्राप्त करते हैं, वहां लद्दाख में बारिश लगभग होती ही नहीं। वहां पर तो बर्फ होता है, सर्दियों में बर्फ होता है, और वो बर्फ जमा होते होते बर्फ के पहाड़ बन जाते हैं जिन्हें ग्लेशियर कहा जाता है। और अब जब जलवायु परिवर्तन हो रहा है, सारी धरती गर्म होती जा रही है, हर साल थोड़े थोड़े करके 1 डिग्री 2 डिग्री दशकों में। तो ये जो बर्फ के पहाड़ हैं जिसके पिघलने से हमारे किसानों को पानी मिलता है, वहां पर बारिश की तो बात ही नहीं होती है, हमारे वहां पर खेती होती है। जो बर्फ के पहाड़ हैं जिन्हें ग्लेशियर कहे जाते हैं, हिम पर्वत, उनके पिघलते हुए पानी से लोग खेती करते हैं। और वो पिघलते हुए बर्फ के पहाड़ अब जल्दी पिघलने लगे हैं, तो लगभग खत्म होने पे आए हैं। और इस कारण से वसंत ऋतु में जब पानी की सबसे ज्यादा आवश्यकता होती है, पहाड़ों में सर्दियों में खेती तो होती नहीं है, वसंत में जब बीज बोए जाते हैं या पेड़ सर्दियों के नींद से जाग कर पानी मांगते हैं तो पानी बहुत कम हो रही है, क्योंकि जो बर्फ के पहाड़ थे वो अब छोटे हो रहे हैं तो कम पानी पिघल रहा है। और फिर वसंत ऋतु में जो कि सर्दियों के बाद है तो इतनी गर्मी नहीं होती है पहाड़ों के ऊपर जहां ये हिम पर्वत हैं, तो इसलिए पानी बहुत कम निकल रहा है, तो इसलिए किसानों को बहुत तकलीफें हो रही हैं। तो इस पर हम सोचते रहे। फिर ये पानी की जो कमी मैंने कही, ये पानी की कमी सच में कमी नहीं है। जब गर्मियां आती हैं जुलाई, तो फिर तो पानी की कमी क्या, बाढ़ आ जाती है, क्योंकि अब ये हिम पर्वत जो हैं, ग्लेशियर्स हैं, वो गर्मी में जो बढ़ रही है बहुत ही जल्दी पिघल जाते हैं और पानी को अचानक छोड़ देते हैं, जिससे कि बाढ़ आती है। उसके ऊपर जरा बारिश भी हो तो फिर <clears throat> flash flood जिसे कहते हैं, बाढ़ का अचानक आ जाना, ऐसा होता है। और फिर घरों को बर्बाद, खेतों को बर्बाद, सैकड़ों लोगों की भी मौत हुई पिछले कुछ बाढ़ों में। तो गर्मियों में बाढ़ तक आ जाती है, बसंत ऋतु में पानी का एकदम अकाल पड़ जाता है, और ये जो गर्मियों की बहाव है पानी की, वो सर्दियों तक चलती रहती है। तो हमारे विद्यालय में हम सोचने लगे इस पानी की कमी को कैसे पूरा किया जाए। जरा सा मैं आपसे बताऊं क्या संबंध है हमारा जल के विषय पर पर्वत और मैदान का। तब हम ये सोचने लगे कि बसंत ऋतु में पानी की कमी है तो ये जो गर्मियों का पानी है वो सर्दियों तक बहता रहता है, मगर सर्दियों में कोई खेती नहीं करता है, वो व्यर्थ चला जाता है सिंधु नदी में। हमारे वहां सिंधु नदी बहती है और वो सिंधु नदी पाकिस्तान के द्वारा फिर अरब सागर में जाके गिरती है बिना किसी के काम आए, खासकर सर्दियों में। तो हमने चाहा कि क्या हम हमारे प्राकृतिक जो बर्फ के पर्वत हैं, ग्लेशियर हैं, वो अगर हाथ से फिसलते चले जा रहे हैं, पिघलते चले जा रहे हैं, तो क्या हम कृत्रिम मानवीय ऐसे हिम पर्वत बना पाएंगे, आर्टिफिशियल ग्लेशियर जिसे कह सकते हैं, सीजनल ऐसे ग्लेशियर कैसे बनाएं जो गांव में ही बना पाएं। बहुत ऊंचे पर्वतों में कम हो रहे हों, मगर गांव में हम अपने हाथों से ग्लेशियर बनाए और वो फिर बसंत ऋतु में, सर्दियों में बने और बसंत ऋतु में पिघले और पिघल कर फिर खेतों में पानी दे। सर्दियों का पानी, जब खेती नहीं होती है पानी होता है, वो तब दे जब खेती होती है पानी नहीं होता है वसंत में। तो इस पर हम काम करने लगे। विद्यालयों में जो पढ़ाई जाती है पुस्तकों में, हाई स्कूल साइंस, उस विज्ञान का प्रयोग करते हुए हमारे स्कूल में एक तकनीक निकाली गई जिसे हमने कहा आइस स्तूपा, जिसमें ऐसे बर्फ के स्तूप हम अपने हाथों से मानवीय प्रयास के द्वारा बनाते हैं कि जो गणित और विज्ञान के प्रयोग के कारण, गणित इसलिए कि जो ये स्तूप हैं उसकी जो क्षेत्रफल है, एरिया है, वो बहुत कम होती है इस आकार में, जब वो स्तूप के आकार में होती है, परिमाण से, वॉल्यूम से, वॉल्यूम ज्यादा एरिया कम। तो ये हाई स्कूल का गणित है, हाई स्कूल का विज्ञान है कि जब आपका क्षेत्रफल कम हो तो सूरज उसे जल्दी पिघला नहीं पाएगी। सर्दियों के बर्फ को महीनों तक बिना पिघलाए वसंत ऋतु तक, अप्रैल मई तक संजोए रख सके। इस पर हमने एक आविष्कार का एक एक्सपेरिमेंट किया। तो जैसे हम ये आविष्कार कर रहे थे तो हम छोटे छोटे पाइप से नदी में पाइप डालकर, water always maintains its level कहते हैं हाई स्कूल में, उसी सिद्धांत को लेते हुए एक पाइप को ऊपर नदी में, झरने में, और फिर दूसरे उसके छोर को रेगिस्तान में जहां पानी की जरूरत है वहां ले जाने लगे। और जो पानी का प्रेशर, दबाव पाइप में बढ़ जाता है गुरुत्वाकर्षण के कारण या water always maintains its level, इस कारण से, तो उस पे एक फव्वारा लगाकर हम पानी को सर्दियों के -20 के हवा में फव्वारा छूट पड़ता है और उस फव्वारे से फिर उस पानी की जो गर्मी है जिसके कारण वो तरल होता है वो छूट जाती है, तो वो बर्फ बन के गिरने लगता है। और देखते ही देखते ये एक स्तूप, बड़े स्तूप का 7, 8, 9 मंजिल के स्तूप का आकार धारण करती है। तो हम ये पहला प्रयोग कर रहे थे, इसका पायलट चल रहा था और हमें बहुत पाइप्स की जरूरत थी इससे बनाने के लिए। हमने स्थानीय किसी जम्मू में एक कंपनी से पाइप्स लिए थे और आपको बताऊं लद्दाख में नवंबर दिसंबर में सारे रास्ते बंद हो जाते हैं और फिर जाके खुलते हैं मई में, तो 6 महीनों के लिए लद्दाख दुनिया से बंद हो जाता है। और हमने ये पाइप्स उस प्रयोग के लिए कई 3-4 ट्रक भर के पाइप्स लाए हुए थे, मगर क्या हुआ, जैसे ही हमारे पाइप्स आ गए रास्ता बंद हो गया।
मैं फिर बता रहा हूं आपको संबंध क्या है उन पहाड़ों का और यहाँ का। तो जैसे ही पाइप्स लाए, दिसंबर में रास्ते बंद हो गए। अब हमारे पास वही पाइप थे, जो भी करना है उन्हीं के साथ करना है। मगर जाके देखा तो देखते हैं कि पाइप्स तो आधे रास्ते में ही टूट गए थे और लगाते लगाते और बाकी सारे भी टूटने लगे। ऐसा हमारे साथ बड़ा दुर्भाग्य सा हुआ कि जो पाइप हमें भेजे गए थे वो टूटने लगे, कुछ तकनीकी, कुछ मौसम के कारण से। और हम एक बहुत बड़ा प्रयोग कर रहे थे जिसका दुनिया भर को इंतजार था कि ये प्रयोग लद्दाख में हो रहा था, और जैसे ये टूटने लगे तो ये प्रयोग तो अब असफल होने को आया था। तो हम सोचने लगे इसे अब छोड़ दें, घोषित कर दें कि ये नहीं हो पाया है या क्या करें। तो फिर हमने एक उपाय लगाया। एक तरफ हम गए भारतीय वायुसेना के पास, क्योंकि रास्ते सब बंद थे, तो एयरफोर्स पे गए। हमने कहा कि अगर हम इस प्रयोग में सफल होना चाहते हैं तो हमें पाइप्स बाहर से मंगाने होंगे। अगर आप हवाई जहाज से इन पाइप्स को ला पाएं तो शायद हमें कोई मदद करे और पाइप्स दे। और दूसरी तरफ हम आए जैन इरिगेशन सिस्टम्स के पास, जो कि आपके जलगांव की शोभा है, और हमने उन्हें कहा कि हम ऐसा पानी पर प्रयोग कर रहे हैं और ये फेल होने को आया है क्योंकि ऐसा दुर्घटना हुई है, और अगर आप हमें हेल्प करें, सपोर्ट करें, मदद करें तो वायुसेना इसे उठाएगी हवाई जहाज से। और आपको मैं बताऊं, ये जो हमने आग्रह किया उसके 10 दिन बाद लेह के हवाई अड्डे पर जो भी हमें पाइप चाहिए थे वो पहुंच गया था जलगांव के जैन इरिगेशन के मदद से। तो जल पर, पानी पर, वहां पहाड़ में हम काम कर रहे थे, यहाँ आपके मैदानों में, तो मैदानों ने मदद की पर्वतों की जल के इस प्रयोग में। और उसके बाद ये प्रयोग सफल होने लगा और उसके बाद की कहानी आप पढ़ सकते हैं, हर जगह आपको इंटरनेट पर, पत्र पत्रिकाओं में मिलेंगे। तो ये रिश्ता बना धीरे धीरे बढ़ता बढ़ता, जैसे मैंने कहा रेलगाड़ी से खिड़की से देखते हुए जाना, और फिर अब यहाँ आज मैं जलगांव के लोगों से, जलगांव के बच्चों से मिल रहा हूँ, ये और भी मुझे खुशी की बात लग रही है। तो अब बात करते हैं हम विश्व अहिंसा दिवस पर, जो मैं दो बातें कहना चाहता हूँ, सिर्फ आपसे नहीं, ये मैं 22वीं सदी से कहना चाहता हूँ और ये आपके साथ में एक संदेश भेज रहा हूँ। 2100 के 22वीं सदी के भारत से आप बांटिएगा, आप संदेशवाहक है बच्चों। मैं आपको, क्योंकि आप सबसे बड़ी संख्या में भी हैं आज उपस्थित, तो मैं आपसे जुड़ना चाहूँगा दो बातों की जरिए। तो अहिंसा की जो बात कही, बहुत ही महत्वपूर्ण संदेश अहिंसा की, उसे हम पहले तो समझें क्या है ये अहिंसा की संदेश, और आज के संदर्भ में, और आज ही नहीं कल के आने वाले कल के संदर्भ में ये संदेश क्या हो सकती है, वो मैं आपके साथ दो बातों के माध्यम से बांटना चाहूंगा। सबसे पहले तो जब हम अहिंसा की बात करते हैं, औरों के लिए हिंसक या द्वेष या ईर्ष्या की भावना न करके औरों के लिए प्रेम, सबके लिए सद्भावना, ये भावना जो है हम सबसे पहले तो अपने परिवार में और उसके बाद अपने गांव में, अपने देश में, सबके लिए हमारे दिल में प्यार हो। और ये प्यार, ये अहिंसा सिर्फ हमारे शरीर के स्तर पर ना हो। शरीर के स्तर पर देखें तो हिंसा, अहिंसा का विपरीत जो कि हिंसा है, वो मारने काटने की मिसालों में आती है कि हम हिंसक हों तो किसी का हम हानि करेंगे शरीर के स्तर पर, और बहुत हिंसक हो तो हम शायद किसी को मार डालेंगे या हथियारों से या किसी भी तरीके से। वो हिंसा शारीरिक हिंसा हुई, जिसको हम सब समझते हैं, जिसकी हम बात करते हैं। अहिंसक जब हम कहते हैं तो हथियार छोड़कर जो हमारे झगड़े होते हैं, युद्ध होते हैं, उनसे दूर होकर प्रेम की बात करते हैं। मगर फिर भी ये अहिंसा जीव के स्तर की है, शरीर के स्तर की है। इससे भी जरूरी मेरे ख्याल में आपके वचन के स्तर पर, वाणी के स्तर पर अहिंसा जरूरी है आपके जीवन में, ताकि आप हाथ से तो कोई हिंसक काम ना करें, बल्कि वाणी से किसी को हिंसक बातें भी ना कहें। किसी के मन को दुखे ऐसी अगर हम बात कहें तो वो भी हिंसा है। तो वाणी के स्तर पे भी अहिंसा हम अपने जीवन में उतारे बहुत जरूरी है। और उससे भी ज्यादा जरूरी मेरे ख्याल से जो शरीर से जो दिख पाता है, जो हम देख पाते हैं, उससे ज्यादा वाणी और उससे भी ज्यादा मन के स्तर पर अहिंसा आवश्यक है। हम हाथ से कुछ हिंसा ना करें, वाणी से भी कुछ हिंसक बातें ना करें, मगर मन में औरों के लिए हिंसक विचार रखें, द्वेष रखें, असहिष्णुता की जो बात हुई, इंटॉलरेंस, वो रखें, तो फिर वो भी हिंसा होगी। तो इसलिए विचारों की अहिंसा भी हमें समझने की जरूरत है और जीवन में उतारने की जरूरत है कि हम किसी के बारे में द्वेष की, ईर्ष्या की, अहित की बात सोचे भी नहीं, हमारे मन में भी ना आए, मन से भी हम इसको अगर निकाल के फेंके और सबके लिए सद्भावना, प्रेम, सहिष्णुता लाएं, तो वो अहिंसा सबसे बड़ी अहिंसा होगी। अब ये जो अहिंसा मैंने कही, पहले तो हम इसका अभ्यास करते हैं अपने घर में, अपने माता पिता, अपने भाइयों बहनों के साथ। उसके बाद हम अपने गांव में, जिले में, देश में, क्योंकि देश के सभी नागरिक हमारे भाई बहन हैं। मेरा ये मानना है कि एक देश के सभी नागरिक भाई बहन होते हैं, क्योंकि जैसे हम कहते हैं भारत माता, भारत माता के अगर सब पुत्र पुत्री हैं तो आपस में तो भाई बहन हुए ना, है कि नहीं बच्चों? तो जब हम किसी को माँ कहते हैं और माँ के संतान तो भाई बहन होते हैं, जैसा हमारे परिवार में होते हैं, तो वैसे ही देश के हर नागरिक के साथ अहिंसा, जो कि सिर्फ हिंसा का ना होना नहीं बल्कि सद्भावना का होना है, वो ला पाए, तब हम सच में बड़े परिवार में अहिंसक या सद्भावना के विचार वाले हो पाएंगे। फिर पूरे विश्व के साथ, जैसे अभी जय जगत कह रहे थे, मुझे बहुत अच्छा लगा। जय हिंद से भी अगर हम परे जाएं तो जय जगत, पूरे जगत के लोगों के साथ भाईचारा हो, सद्भावना हो, तो वो पूरे मानव समाज में अहिंसा की बात फैल के जाती है। मगर फिर यहीं रुक जाए तो वो भी बहुत छोटी सोच होगी। मेरा तो ये मानना है कि जगत तक जाए और हम बाकी देशों के लोगों से भी प्रेम करें, इतने तक चले जाएं, ये आज का संदेश हो सकता है, मगर भविष्य के लिए संदेश इससे भी परे जाने चाहिए। और ये मैं आप लोगों को देना चाहूंगा संदेश जो आप देंगे आने वाले पीढ़ियों को, वो ये है कि सिर्फ हम देशों का, लोगों का, मानव समाज का ही नहीं, पूरे जगत के साथ, पूरे प्रकृति के साथ अपनापन, एक परिवार का सा महसूस करें, वो हमारा सबसे बड़ा एवोल्यूशन होगा मानव समाज का, जागृति होगी जब हम अपने घर के भाई बहन ही नहीं, गांव के भाई बहन ही नहीं, देश के और संसार के भाई बहन ही नहीं, बल्कि जानवरों के साथ, जो वन्य प्राणी हैं, जो पेड़ पौधे हैं, उनके साथ भी हम एक परिवार सा महसूस कर सकें।
वो हमारी सबसे बड़ी बड़प्पन होगी। तो ये यहाँ पर आज के देश, आज के दुनिया में कमी रह गई है। आज के दुनिया में हम अहिंसा की बात ज्यादातर पड़ोसी के साथ या पड़ोसी देश के साथ इसकी बात करते हैं, मगर जो हिंसा हम प्रकृति के साथ कर रहे हैं, जो प्रकृति के साथ हिंसा हो रही है, उसका हमें पता भी नहीं है। उसका बात करने की बात छोड़िए, हमें उसका ज्ञात भी नहीं है कि हम हिंसा कर रहे हैं। जिस दिन हम प्रकृति के साथ भी शांति स्थापित कर सकें, जैसा मैं सुनता हूँ सुबह सुबह पूजा पाठ में वनस्पतयः शांति, शांति सिर्फ समाज में नहीं, पूरे वनस्पति के साथ, पूरे प्रकृति के साथ, तब सच की शांति होगी, तब वो मानव का क्या कहेंगे हम, एक उत्थान होगी, इवोल्यूशन होगी। तो इस बारे में मैं दो बातें बहुत जरूरी आपके साथ संदेश बांटना चाहूंगा कि हम किस तरह से अपने लोगों के साथ, पड़ोसियों के साथ, पड़ोसी देशों के साथ तो अहिंसक काफी हो गए हैं। आज हम बंदूकों से, तलवारों से, छुरे से कोई हिंसा नहीं करते हैं। ये तो हम में बहुत बड़ी बदलाव आई है। अगर आप आज से 10,000 साल पहले के समाज को देखें तो बहुत हिंसक समाज थी। तब तो विचार अगर नहीं मिलते तो सर फोड़ दीजिए, आप किसी को मार डालिए, कोई कुछ कहने वाला नहीं, जिसकी लाठी उसी का बैंस, माइट is right, ऐसा समाज था। और वहां से बदल कर आज ऐसा समाज है कि छुरे और ये बंदूकें तो समाचार बन जाती हैं। जब ऐसा कोई मार काट होता है तो वो समाचार पत्रों पे निकलता है, इसका मतलब है वो बहुत कम हो गया है। अगर आए दिन सुबह शाम किसी ने किसी को मार डाला, काट डाला क्योंकि उसने उसके हामी नहीं भरी, ऐसा समाज था दसियों हजारों साल पहले मानव का। तो उससे अगर तुलना करें तो आज बहुत शांति हो गई है, कोई हथियार नहीं उठाते, उठाते हैं तो वो बहुत बड़ी एक हादसा बन जाती है, घटना बन जाती है। तो इसका अर्थ है ये कम हो गई है। आज जो हिंसा हो रही है वो दूसरे तरह की हिंसा हो रही है। आपको ये मैं बताना चाहूंगा, मानव आपस में तो अहिंसक लगभग हो गए हैं, मगर प्रकृति के साथ हम बहुत बड़ी हिंसा कर रहे हैं जिसका हमें ज्ञान तक नहीं है। मैं आपको कुछ तथ्य बताना चाहूंगा जिसने मुझे चौंका दिया। आज से 2 साल पहले मैं WWF की World Wide Fund for Nature, इनकी एक रिपोर्ट पढ़ रहा था, ये मनगढ़ंत नहीं है। उन्होंने लिखा था कि 50-52 सालों में 1970 से 2012, 42 सालों में विश्व के जो वन्य जंतु हैं, वाइल्ड लाइफ, जो प्रकृति में हमारे बंधु कहूंगा मैं, क्योंकि एक ही धरती माता के पुत्र हैं, तो धरती को जब हम माता कहते हैं तो सारा प्रकृति हमारे भाई बहन बन जाते हैं। तो इन भाई बहनों में से 52% लुप्त हो गए। आप समझ सकते हैं, 52% वन्य जंतु जो जंगल में रहते हैं, पक्षी, पशु, कीड़े मकोड़े, ऐसे 52% धरती से खत्म हो गए, चले गए, लुप्त हो गए। क्यों? हमारे प्रगति के कारण। जो हम मानव अपनी औद्योगिक प्रगति करते हैं, आर्थिक प्रगति करते हैं, विकास करते हैं, उस विकास में विनाश हुआ 52% वन्य जंतुओं का, और हमें शायद पता भी नहीं। आधी हो गई शेर और पक्षी और कीड़ों की संख्या, जो कि हमारे भाई बहन हैं, हमारे जैसा मैंने कहा, अगर धरती माता एक है तो उस माता के संतान वो शेर भी है, वो हिरण भी है, वो पक्षी भी है, वो कीड़े भी हैं। वो आधे हो जाएं तो क्या हम अपने भाइयों और बहनों